Oriental Higher Secondary School Mirzapur Ahmedabad की यूट्यूब चैनल में सभी छात्रों का स्वागत है। सभी छात्रों से निवेदन है कि Oriental Higher Secondary School की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।
पाठ नंबर दो, जिसका नाम है बूढ़ी काकी, उसकी चर्चा करेंगे। उनके लेखक है मुंशी प्रेमचंद जी और इसका साहित्य प्रकार है कहानी। आज हम
मैं कुरैशी गुलाम दस्तगीर, विषय Hindi, कक्षा दस।
भाग नंबर दो की बात करेंगे। पिछले शुक्रवार को हमने पाठ नंबर दो बूढ़ी काकी, उसका भाग एक की चर्चा की थी। वो उसको आगे बढ़ाते हुए आज हम भाग दो की बात करेंगे।
वह उकड़ू बैठकर हाथों के बल सरकती हुई आँगन में आई, परंतु हाय दुर्भाग्य, मेहमान मंडली अभी बैठी हुई थी। दुर्भाग्य का अर्थ होता है खराब नसीब। कोई खाकर उंगलियाँ चाटता था, कोई तिरछे नेत्रों से देखता था कि और लोग अभी खा रहे हैं या नहीं। तिरछे नेत्र यानी तिरछी आँखों से देखना। इतने में बूढ़ी काकी रेंगती हुई उनके बीच में जा पहुँची। पंडित बुद्धिराम काकी को देखते ही क्रोध से तिलमिला गए। तिलमिलाना इसका अर्थ होता है विकल होना, ये मुहावरा है। लपक कर उन्होंने काकी के दोनों हाथ पकड़े और घसीटते हुए लाकर उन्हें अंधेरी कोठरी में धम से पटक दिया। मेहमानों ने भोजन किया, घर वालों ने भोजन किया, बाजे वाले धोबी नाव भी भोजन कर चुके, परंतु बूढ़ी काकी को किसी ने न पूछा। बुद्धिराम और रूपा दोनों ही बूढ़ी काकी की उनकी निलसता के लिए दंड देने का निश्चय कर चुके थे। यहाँ पर निलसता का अर्थ होता है बेशर्मी। उनके बुढ़ापे पर दीनता पर किसी को करुणा न आई। यहाँ पर दीनता का अर्थ होता है कष्टपूर्ण दशा, बुरी हालत। करुणा इसका अर्थ होता है दया। अकेली लाडली उनके लिए परेशान हो रही थी। लाडली को काकी से अत्यंत प्रेम था। वह झुंझला रही थी कि वे लोग काकी को बहुत सी पूड़ियां क्यों नहीं दे देते। क्या मेहमान सबकी सब खा जाएँगे? और यदि काकी ने मेहमानों से पहले खा लिया तो क्या बिगड़ जाएगा? वो काकी के पास जाकर उन्हें धैर्य देना चाहती थी, परंतु माँ के डर से न जाती थी। यहाँ पर धैर्य का अर्थ होता है धीरज। उसने अपने हिस्से की पूड़ियां बिल्कुल न खाई थी। उन पूड़ियों को काकी के पास ले जाना चाहती थी। उसका हृदय अधीर हो रहा था और यहाँ पर अधीर का अर्थ होता है बेचैन, व्याकुल।
बूढ़ी काकी मेरी बात सुनते ही उठ बैठेंगी, पूड़ियाँ देखकर कैसी प्रसन्न होगी, मुझे खूब प्यार करेंगी। रात के ग्यारह बज गए थे। रूपा आँगन में पड़ी सो रही थी। लाडली की आँखों में नींद न थी। काकी को पूड़ियाँ खिलाने की खुशी उसे सोने न देती थी। अब विश्वास हो गया कि अम्मा सो रही है तो वो चुपके से उठी और बूढ़ी काकी की कोठरी में की ओर चली। बूढ़ी काकी को केवल इतना याद था कि किसी ने मेरे हाथ पकड़कर घसीटे और फिर ऐसा मालूम हुआ कि जैसे कोई पहाड़ पर उड़ाए लिए जाता है। उनके पैर बार बार पत्थरों से टकराए, तब किसी ने उन्हें पहाड़ पर दे पटका। वे मूर्छित हो गई। यहाँ पर मूर्छित होना यानी इसका अर्थ होता है बेहोश हो जाना। जब वे सचेत हुई, सचेत का अर्थ होता है जागृत। किसी की जरा भी आहट न मिलती थी। यहाँ पर आहट का होता है अर्थ होता है आवाज। उन्होंने समझा कि सब लोग खा पी कर सो गए। यह विचार कर काकी निराशमय संतोष के साथ लेट गई। ग्लानि से गला भर आता था, परंतु मेहमानों के डर से रोती न थी। यहाँ पर ग्लानि का अर्थ होता है मन में होने वाला खेद। सहसा अचानक उनके कानों में आवाज आई, काकी उठो, मैं पूड़िया लाई हूँ। काकी ने लाली की बोली पहचानी, चटपट उठ बैठी, दोनों हाथों से लाली को टटोला और उसे गोद में बैठा लिया। यहाँ पर टटोलना का अर्थ होता है ढूंढना, ये मुहावरा है। लाली ने पुड़िया निकाल कर दी। काकी ने पूछा, क्या तुम्हारी अम्मा ने दी है? लाली ने कहा, नहीं, यह मेरे हिस्से की है। काकी पुड़ियों पर टूट पड़ी। पाँच मिनट में पिटारी खाली हो गई। यहाँ पर पिटारी का अर्थ होता है छोटा सा बक्सा। लाली ने पूछा, काकी पेट पेट भर गया? जैसे थोड़ी सी वर्षा ठंडक के स्थान पर गर्मी पैदा कर देती है, उसी तरह इन थोड़ी पूड़ियों ने काकी की श्रद्धा और इच्छा की ओर उत्तेजित कर दिया था। यहाँ श्रद्धा का अर्थ होता है भोग। बोली, नहीं बेटी, जाकर अम्मा से और मांग लाओ। लाली ने कहा, अम्मा सो गई है, जगाऊँगी तो मारेगी। काकी ने पिटारी को टटोला। टटोले का अर्थ होता है ढूंढना। उसमें कुछ खुरचन गिरे थे। यहाँ पर खुरचन का अर्थ होता है बची खुची चीज। उन्हें निकालकर वे खा गई। बार बार होंठ चाटती थी, चटकारे भरती थी। चटकारे यानी एक जात की जीभ से आवाज निकालना।
हृदय महसूस रहा था कि और पुड़ियाँ कैसे पाऊँ। महसूसना इसका अर्थ होता है विचार करना। काकी का अधीरा मन इच्छा के प्रबल प्रवाह में बह गया। उचित और अनुचित का विचार जाता रहा। उचित का अर्थ होता है योग्य, अनुचित का अर्थ होता है अयोग्य। ये विरुद्धार्थी भी हुए, उचित, अनुचित। वे कुछ देर तक इस इच्छा को रोकती रही। सहसा लाडली से बोली, मेरा हाथ पकड़ कर वहां ले चलो जहां मेहमानों ने बैठकर खाना खाया। सहसा का अर्थ होता है तुरंत। लाली उनका अभिप्राय समझ न सकी। अभिप्राय अभिप्राय का अर्थ होता है मतलब। उसने काकी का हाथ पकड़ा और जाकर झूठे पतलों के पास बैठा दिया। काकी पतलों से पूड़ियों के टुकड़े चुन चुन कर खाने लगी। ओह, दही कितना स्वादिष्ट था, कचौड़ियां कितनी सलोनी, खस्ता कितना सुकोमल। काकी बुद्धिहीन होते हुए भी इतना जानती थी कि मैं वह काम कर रही हूँ जो मुझे कदापि न करना चाहिए। बुद्धिहीन इसका अर्थ होता है बुद्धि के बगैर। मैं दूसरों की झूठी पत्तल के चाट रही हूँ, परंतु बुढ़ापा तृष्णा रोग का अंतिम समय है। तृष्णा का अर्थ होता है प्यास, लोभ। जब संपूर्ण इच्छाएं एक ही केंद्र पर आ लगती है। बूढ़ी काकी में यह केंद्र उनकी स्वादिंद्रिय थी। ठीक उसी समय रूपा की आंखें खुली। उसे मालूम हुआ कि लाडली मेरे पास नहीं है। चौकी चारपाई के इधर उधर देखने लगी कि कहीं नीचे तो नहीं गिर पड़ी। उसे वहां न पाकर वो उठी तो क्या देखती है कि लाडली झूठे पतलों के पास चुपचाप खड़ी है और बूढ़ी काकी पतलों पर से पूड़ियों के टुकड़े उठा उठा कर खा रही है। रूपा का हृदय सन्न हो गया। सन्न हो जाना, घोर आश्चर्य में डूब जाना, ये मुहावरा हुआ। यह वह दृश्य था जिसे देखकर देखने वालों के हृदय कांप उठते हैं। हृदय कांपना इसका अर्थ होता है हृदय धूसना। ऐसा प्रतीत होता मानो जमीन रुक गई, आसमान चक्कर खा रहा है। प्रतीत इसका अर्थ होता है एहसास, महसूस। संसार पर कोई विपत्ति आने वाली है। विपत्ति का अर्थ होता है मुश्किल, रुकावट, बाधा। रूपा को क्रोध न आया। शौक से सम्मुख क्रोध कहाँ? करुणा और भय से उसकी आंखें भर आई। करुणा का अर्थ होता है दया। इस अधर्म के पाप का भागी कौन है? उसने सच्चे हृदय से गगन मंडल की ओर हाथ उठाकर कहा, यानी आसमान, गगन मंडल का अर्थ होता है आसमान। परमात्मा मेरे बच्चों पर दया करो, इस अधर्म का दंड मुझे मत दो, नहीं तो मेरा सत्यानाश हो जाएगा। सत्यानाश इसका अर्थ होता है संपूर्ण विनाश। रूपा की ओर स्वार्थपरता और अन्याय इस प्रकार प्रत्यक्ष रूप में कभी न दिख पड़े थे। स्वार्थपरता का अर्थ होता है खुदगर्जी। वह सोचने लगी, हाय, कितनी निर्दय हूँ। जिसकी संपत्ति से मुझे दो सौ रुपये वार्षिक आय हो रही है, उसकी यह दुर्गति। दुर्गति का अर्थ होता है खराब हालत। और मेरे कारण, हे दयामयी भगवान, मुझसे बड़ी भारी गलती हुई है, मुझे क्षमा करो। क्षमा करना, इसका अर्थ होता है माफ़ करना। रूपा ने दिया जलाया, अपने भंडार का द्वार खोला और एक थाली में सारा भोजन सजा कर लिए हुए बूढ़ी काकी की ओर चली। भंडार, जहाँ अनाज का संग्रह किया जाता है, उसे भंडार कहते हैं। उसने कंठावरुद्ध कंठावरुद्ध का अर्थ होता है गला भर आना। गले भर आने के स्वर में उन्होंने कहा, काकी, उठो, भोजन कर लो। मुझसे आज बड़ी भूल हुई। उसका बुरा न मानना, परमात्मा से प्रार्थना कर दो कि वे मेरा अपराध क्षमा कर दें। भोले भाले बच्चों की भांति जी मिठाइयाँ पाकर मार और तिरस्कार सब भूल जाता है। बूढ़ी काकी सब भुलाकर बैठी हुई खाना खा रही थी। भांति इसका अर्थ होता है जैसे उनके एक एक रोहे से सच्ची सदिच्छाएँ निकल रही थी और रूपा बैठी इस स्वर्गीय दृश्य का आनंद लेने में निमग्न थी। स्वर्गीय दृश्य सदिच्छाएँ का अर्थ होता है आशीर्वाद, निमग्न का अर्थ होता है तल्लीन। यहाँ पर ये कहानी बूढ़ी काकी जो है पूरी होती है। इस कहानी के बाद यहाँ पर कुछ मुहावरों की बात कर लें। सब्ज बाग दिखाना, इसका अर्थ होता है बड़े बड़े झूठे वादे करना। आपे से बाहर होना, इसका अर्थ होता है अत्यंत क्रोधित होना। उबल पड़ना, इसका अर्थ होता है क्रोधित होना। छाती पर सवार होना, इसका अर्थ होता है सामने अड़े रहना। नाक कटवाना, इसका अर्थ होता है इज़्ज़त खोना। बेसिर पैर की बात, इसका अर्थ होता है असंबद्ध बात। हृदय सन्न रह जाना, इसका अर्थ होता है घोर आश्चर्य में डूब जाना। मुँह बाहे फिरना, इसका अर्थ होता है बेकार की हालत में घूमना। कलेजे में हुक्सी उठना, इसका अर्थ होता है मन में दुख होना। रोटियों के लाले पड़ना, इसका अर्थ होता है रोटियों के लिए बहुत तरसना। आग हो जाना, इसका अर्थ होता है अत्यंत क्रोधित होना, अत्यंत गुस्से होना। जवाब दे चुकना, इसका अर्थ होता है निष्क्रिय होना, छोड़ देना, त्यज देना। कलेजा पसीजना, इसका अर्थ होता है दया आना।
मुहावरों के बाद कुछ संधि विग्रह की बात कर लें। रक्षाकार, रक्षावत्ता आगार, रसास्वादन, रसवत्ता आस्वादन, स्वार्थानुकूलता, स्वार्थवत्ता अनुकूलता, सज्जन, सतवत्ता जन, सदिच्छाएँ, सतवत्ता इच्छाएँ, परमात्मा, परमवत्ता आत्मा, क्रोधातुर, क्रोधवत्ता आतुर, अर्धांगिनी, अर्धवत्ता अंगिनी, परमानंद, परमवत्ता आनंद, कालांतर, कालवत्ता अंतर, सम्मुख, सतवत्ता मुख, सहानुभूति, सवत्ता अनुभूति, व्याकुल, विवत्ता आकुल, दीर्घाहार, दीर्घवत्ता आहार, प्रतीक्षा, प्रतिवत्ता इच्छा, कंथावृत, इसका अर्थ होता है कंथवत्ता अवरुद्ध, श्रुधातुर, सुधावत्ता आतुर, पुनरागमन, पुनः वत्ता आगमन, दुर्गति, दुर्गति, या आप दुष्वत्ता गति भी लिख सकते हैं। यद्यपि, यदि वत्ता अपि, संपूर्ण, समवत्ता पूर्ण। इसके बाद कुछ समास के प्रकार भी बता दूँ। प्रतिदिन अव्ययभावी समास, चारपाई द्विगु समास, माता पिता द्वंद्व समास, विस्मयपूर्ण तत्पुरुष समास, आजीवन अव्ययीभाव समास, पूरी कचौड़ी द्वंद्व समास, बुद्धिहीन तत्पुरुष समास, निष्प्राण बहुव्रीहि समास, गगनमंडल कर्मधारय समास, लंबे चौड़े कर्मधारय समास, सब्जबाग कर्मधारय समास, रक्षागार तत्पुरुष समास, स्वाधीन्द्रिय तत्पुरुष समास, कंथावरुत तत्पुरुष समास। आगे इस कहानी में आने वाले शब्द समूह के लिए एक शब्द भी बता दूँ, जहाँ घटना घटी है वह जगह, घटना स्थल, जीभ का स्वाद, रसास्वाद, भूख से आतुर, सुधातुर, धीरज की परीक्षा लेने वाली, धैर्य परीक्षक, जिसे खूब लाड़ प्यार मिलता है, लाडला, दया के योग्य, दयनीय, देवताओं का निवास स्थान, स्वर्ग, दोबारा आना, पुनरागमन, स्वाद के अनुसार अनुकूलता, स्वार्थानुकूलता, जिसमें धीरज नहीं है वह अधीर, निराशा से भरा हुआ निराशा में, पूरी कचौड़ कचौड़ी तलने का बड़ा पात्र, कढ़ा, लकड़ी आदि का चौकोर ढांचा, चौखट। अंत में आपको कुछ विलोम शब्द की भी बात कर दूँ। विलोम शब्द यानी विरुद्धार्थी शब्द। अनुराग, इसका अर्थ होता है विराग। दीर्घाहार, इसका विरुद्धार्थी होता है अल्पाहार। निर्लजता, इसका विरुद्धार्थी होता है लज्जा। अपरिमित, इसका विरुद्धार्थी होता है परिमित। प्रतिकूल, इसका विरुद्धार्थी होता है अनुकूल। सज्जन, इसका विरुद्धार्थी होता है दुर्जन। सुलभ, इसका विरुद्धार्थी होता है दुर्लभ। अपशुकन, इसका विरुद्धार्थी होता है शुकन। मजेदार, इसका विरुद्धार्थी होता है बेमजा। न्याय, इसका विरुद्धार्थी होता है अन्याय। दुर्भाग्य, इसका विरुद्धार्थी होता है सद्भाग्य। प्रेम, इसका विरुद्धार्थी होता है घृणा। नींद नींद, इसका विरुद्धार्थी होता है अनिद्रा। सम्मुख, इसका विरुद्धार्थी होता है विमुख। मेहमान, इसका विरुद्धार्थी होता है यजमान। दया, इसका अर्थ होता है निर्दयता। पाप, इसका विरुद्धार्थी होता है पुण्य। स्वर्गीय, इसका विरुद्धार्थी होता है नारकीय। अंत में आपका गृह कार्य। इस कहानी में आने वाले जितने भी शब्दार्थ हैं, उस शब्दों के अर्थ लिखना है। मुहावरे अर्थ देकर उसको वाक्य में प्रयोग करना है। संधि विग्रह, समास के प्रकार, शब्द समूह के लिए एक एक शब्द, विलोम शब्द और आपकी पाठ्य पुस्तक की स्वाध्याय में जो प्रश्न दिए हैं उस प्रश्न के उत्तर अपनी नोटबुक में लिखना है। ये गृह कार्य समय आने पर आपका, आपकी नोटबुक में जांचा जाएगा।